कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्याधा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 33 मार्च 2020 को जब निफ्टी लोईस्ट प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंड की वैल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंड की वैल्यू हो गई और करन्ट वैल्यू है यही फिगर्ष चार्ट में देखते हैं झाल झाल यही एक लाख रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया दोनों stocks ने कितने percentage का return दिया Winner है आज अगर किसी को एक लाख रुपए invest करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी stock में invest करे Nifty 50 stocks में invest करे या FD में करे दोनों share के और Nifty के annualized return percentage हमने देखे वही return percentage अगर बविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आएए देखते हैं करे दोने दोना है आएए आएए पर दोना है आएए आएए Titक आएए आएए आएएए आएए ऑाल झाल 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 झाल